Now we are going to study Mann-Whitney U test. Mann-Whitney U test क्या है, आइए देखते हैं। uh, ये alternate to independent sample T test है और ये एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है, यानी इसका जो पैरामेट्रिक वर्जन है वो इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट है। और इस टेस्ट में हम जो है uh, वो ग्रुप डिफरेंसेस देखते हैं in the dependent variable on the basis of a dichotomous variable as independent variable. तो इसमें मान विटनी यू टेस्ट में आपका ये वेरिएबल ऑर्डिनल भी हो सकता है अगर वो नॉमिनल नहीं है तो। इसका प्रोसीजर क्या है मान विटनी यू टेस्ट का कंप्यूट करने का? आप एनालाइज में आएंगे और यहाँ पे नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट में आएंगे। आपको मालूम है कि नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट हम तभी यूज़ करते हैं जब डाटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो। तो ये मीन डिफरेंसेस को चेक करने के लिए जो है जब उनकी डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल नहीं है तो ये टेस्ट यूज़ किए जाते हैं। तो लेगेसी डायलॉग में आएंगे और यहाँ से टू इंडिपेंडेंट सैंपल को हम क्लिक करेंगे। टू इंडिपेंडेंट सैंपल को क्लिक करेंगे तो आपके पास ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इसमें आप ग्रुपिंग वेरिएबल, जैसे इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट में वेरिएबल था ग्रुपिंग वेरिएबल, वैसे ही हमने यहाँ पे जेंडर में को ज़ीरो वन की कैटेगरी के साथ ले लिया है और जीपीए को एज टेस्ट वेरिएबल ले लिया है। और यहाँ पे हम मान विटनी यू टेस्ट को चेक कर रहे हैं और इसी को हम देख रहे हैं। जब हम इसको देखते हैं तो हमें पता चलता है कि जो आउटपुट है वैल्यू, तो इसमें जीपीए आ जाता है हमारे पास, दोनों का मीन आ जाता है जीपीए का और जेंडर का। तो जीपीए का मीन है वो तो जो एवरेज बता रहा है कि ये 3.23 है इस डाटा सेट में स्टूडेंट्स का एवरेज जीपीए। जेंडर का जीपीए डजेंट वो इंडिकेट एनीथिंग। इसके बाद हम देखते हैं मान विटनी टेस्ट में मीन रैंक्स। तो फीमेल के मीन रैंक 650 है और मेल का जो मीन रैंक है 606 है, यानी फीमेल का जो मीन रैंक्स हैं वो इसके ऊपर 3.23 पे वो ज़्यादा है as compare to the male rank. और मान विटनी की जो वैल्यू है वो आपके पास ये है और ये सिग्निफिकेंट है 0.05 से, यानी ये कम है, तो हमारा एच वन एक्सेप्ट होगा कि yes gender has significant effect on the academic performance of the student. उसकी वजह क्यों क्या है? क्योंकि फीमेल के मीन रैंक्स ज़्यादा हैं as compare to the male के मीन रैंक से। तो ये मान विटनी यू टेस्ट का एक ब्रीफ सा ओवरव्यू था जो मैंने आपको दिया है।